Top three best OnePlus smartphones under twenty thousand rupees. तो अगर आप भी अभी के टाइम पे ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ की बजट प्राइस में वन प्लस या फिर किसी अदर ब्रांड का स्मार्टफोन परचेज करने की सोच रहे हैं तो ये एकदम परफेक्ट टाइम है, because अभी के टाइम पे काफी सारे स्मार्टफोन्स की जो प्राइसिंग है वो काफी ज्यादा नीचे आ चुकी है। तो आप अपने नीड यूजर्स के बेसिस पर किसी भी स्मार्टफोन को कंसीडर कर सकते हैं। तो चलिए बिना किसी देरी की वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। अगर हम बात करें हमारी लिस्ट के सबसे पहले स्मार्टफोन के बारे में, जो कि हमने रखा है वन प्लस की तरफ से आने वाले OnePlus Nord C E three lite five G smartphone के बारे में। और ये स्मार्टफोन मेनली उन लोगों के लिए है जिनका जो बजट है fifteen to sixteen thousand rupees तक ही है, तो वो लोग इस स्मार्टफोन को कंसीडर कर सकते हैं। यहाँ पर भी आपको स्पेसिफिकेशंस बजट रेंज के अकॉर्डिंग काफी बढ़िया देखने को मिल जाएंगी। तो अगर डिटेल से बात करें हम इस स्मार्टफोन के स्पेसिफिकेशंस के बारे में, तो यहाँ पर आपको performance के लिए Qualcomm Snapdragon 695 का एक फाइव जी चिपसेट देखने को मिल जाता है, जो कि टू पॉइंट टू गीगाहर्ट्ज पे क्लॉक्ड एक ऑक्टो कोर फाइव जी प्रोसेसर है। यहाँ पर आपको एट जीबी रैम सपोर्ट के साथ one hundred twenty eight GB की इनबिल्ट मेमोरी भी देखने को मिल जाती है। इसके अलावा आपको फाइव थाउजेंड एम एच की काफी बड़ी बैटरी के साथ सिक्सटी सेवन वाट का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट भी देखने को मिल जाएगा। सो यहाँ पर आपको बैटरी और performance बजट रेंज के अकॉर्डिंग काफी बढ़िया देखने को मिल जाती है। इसके अलावा अगर वहीं पे बात करें इस स्मार्टफोन के डिस्प्ले स्पेसिफिकेशंस के बारे में, तो यहाँ पर आपको डिस्प्ले के तौर पर भी सिक्स पॉइंट सेवन टू इंचेस की एक I P S L C D panel देखने को मिल जाती है, जो कि ten eighteen to twenty four hundred pixels की है। और ये जो डिस्प्ले पैनल है वो three hundred ninety one P P I pixel density पे वर्क करती है। यहाँ पर आपको कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास फाइव की प्रोटेक्शन मिल जाती है। वन ट्वेंटी एच का रिफ्रेश रेट सपोर्ट भी आपको देखने को मिल जाता है। सो ओवरऑल डिस्प्ले performance भी आपको यहाँ पे काफी बढ़िया देखने को मिल जाती है। एंड इसके अलावा अगर वहीं पे बात करें एट the end इस स्मार्टफोन के फोटोग्राफी फीचर्स के बारे में, तो यहाँ पर आपको hundred and eight megapixel plus two megapixel plus two megapixel का एक काफी बढ़िया ट्रिपल लेयर कैमरा सेटअप मिल जाता है, जहां से आप मैक्सिमम टेन एटी पी में अपनी वीडियोस को थर्टी एफ पी एस पर फुल एच डी में इजिली रिकॉर्ड भी कर पाएंगे। एंड इसके अलावा भी आपको सैमसंग का एक सामने की तरफ भी सिक्सटीन मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा देखने को मिल जाता है। इसके बाद चलिए अब बात कर लेते हैं हमारी लिस्ट के सेकंड नंबर वाले स्मार्टफोन के बारे में, जो कि हमने रखा है वन प्लस की तरफ से आने वाले OnePlus Nord C E three five G smartphone के बारे में, जो कि आपको नाइनटीन थाउजेंड रुपीज की बजट प्राइसिंग में इजीली देखने को मिल जाएगा। और ये स्मार्टफोन भी आपके लिए काफी बढ़िया रहेगा अगर आप ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज के अंडर में वन प्लस की तरफ से आने वाला है कोई बढ़िया सा स्मार्टफोन परचेज करने की सोच रहे हैं। सो अगर डिटेल से बात कर लें इस स्मार्टफोन के स्पेसिफिकेशंस के बारे में, तो यहाँ पर आपको performance के लिए Qualcomm Snapdragon seven eighty two G का चिपसेट देखने को मिल जाता है। और ये भी टू पॉइंट सेवन गीगाहर्ट्ज पे क्लॉक्ड एक ऑक्टो कोर फाइव जी प्रोसेसर है, जहां पर आपको एट जी बी रैम सपोर्ट के साथ वन ट्वेंटी एट जी बी की इनबिल्ट मेमोरी देखने को मिल जाती है। इसके अलावा आपको फाइव थाउजेंड एम एच की काफ़ी बड़ी बैटरी के साथ एटी वाट का super VOOC fast charging support भी देखने को मिल जाता है। एंड वहीं आपको डिस्प्ले के तौर पर भी सिक्स पॉइंट सेवन इंचेस की एक एमोलेड स्क्रीन देखने को मिल जाती है, जो कि mainly ten eighteen to twenty four hundred pixels पे वर्क करती है। एंड यहाँ पर आपको three hundred ninety four P P I pixel density का भी सपोर्ट देखने को मिल जाता है। H D R ten plus support के साथ वन ट्वेंटी एच का रिफ्रेश रेट सपोर्ट भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर जब भी आप इस स्मार्टफोन को यूज़ करोगे तब काफ़ी स्मूथ एक्सपीरियंस आपको मिलेगा। एंड इसके बाद एट the end अगर वहीं पे बात कर लें इस स्मार्टफोन के फोटोग्राफी फीचर्स के बारे में, तो यहाँ पर आपको fifty plus eight plus two megapixel का ट्रिपल रियर कैमरा सपोर्ट देखने को मिल जाता है विद ओ I S support और आप यहाँ से भी मैक्सिमम टेन एटी में अपनी वीडियोस को फुल एच डी में रिकॉर्ड कर सकते हैं। एंड वहीं आपको सामने की तरफ Sony I M X eight hundred ninety का एक सिक्सटीन मेगापिक्सल का सेंसर देखने को मिल जाता है। इसके बाद चलिए अब बात कर लेते हैं हमारी लिस्ट के थर्ड एंड लास्ट स्मार्टफोन के बारे में। तो वो हमने रखा है oneplus की तरफ से आने वाला Nord 3 5G smartphone और ये जो स्मार्टफोन है अभी के टाइम पे आपको ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज की बजट प्राइस में देखने को मिल जाएगा। तो ये स्मार्टफोन आपके लिए एक बेस्ट चॉइस होगी अगर आप ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज की बजट प्राइस में एक बढ़िया सा स्मार्टफोन परचेज करने की सोच रहे हैं, बिकॉज आपको यहाँ पर जो प्रोसेसर इस कीमत पर देखने को मिल जा रहा है वो आपको शायद ही किसी स्मार्टफोन में देखने को मिले। तो अगर डिटेल से बात करें हम इस स्मार्टफोन के स्पेसिफिकेशंस के बारे में, तो ये जो स्मार्टफोन है वो out of the box Android 13 पर वर्क करता है। एंड यहाँ पर आपको performance के लिए मीडियाटेक डायमेंसिटी 9000 का चिपसेट देखने को मिल जाता है, जो कि 3.05 गीगाहर्ट्ज़ पर क्लॉक्ड काफी ज्यादा पावरफुल ऑक्टा कोर 5G processor है। एंड यहाँ पर आपको एट जीबी तक की रैम सपोर्ट एंड 128 जीबी की इनबिल्ट मेमोरी देखने को मिलती है। और इसके अलावा आपको वहीं पर बैटरी के तौर पर भी फाइव थाउजेंड एम एच की काफी बड़ी बैटरी के साथ 80 वाट का super VOOC fast charging support आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। तो आप इस स्मार्टफोन को भी कंसीडर कर सकते हैं अगर आपको पावरफुल गेमिंग के साथ साथ एक अच्छा खासा कैमरे स्पेसिफिकेशन चाहिए तो। इसके बाद अगर वहीं पे बात करें इस स्मार्टफोन की डिस्प्ले स्पेसिफिकेशंस के बारे में, तो यहाँ पर आपको डिस्प्ले के तौर पर 6.74 इंचेस की एक एमोलेड स्क्रीन देखने को मिलती है, जो कि 1214 टू 2772 पिक्सल्स की है। और ये जो डिस्प्ले पैनल है वो 450 PPI pixel density पे वर्क करती है। यहाँ पर आपको 1415 निट्स तक की पीक ब्राइटनेस भी मिल जाती है। H D R ten plus का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। एंड वहीं आपको 120 ट्वेंटी एच का रिफ्रेश रेट सपोर्ट भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। और इसके बाद अगर वहीं पे एट the end बात करें इस स्मार्टफोन के फोटोग्राफी फीचर्स के बारे में, तो यहाँ पर आपको 50 megapixel plus 8 megapixel plus 2 megapixel का ट्रिपल रियर कैमरा सपोर्ट देखने को मिलता है विद ओ I S support. और आप यहाँ से मैक्सिमम फोर के क्वालिटी में अपनी वीडियोस को 30 एफ पी एस पर अल्ट्रा एच डी में ईजिली रिकॉर्ड कर पाओगे। एंड इसके अलावा भी आपको 16 मेगापिक्सल का एक सामने की तरफ सोनी I am x 890 का सेंसर देखने को मिल जाता है। सो ये रहे top 3 best OnePlus smartphone जो कि आपको अंडर 20,000 रुपीज इजीली देखने को मिल जाते हैं। तो आप इनमें से किसी भी oneplus smartphone की तरफ जा सकते हैं, जो भी स्मार्टफोन आपको पसंद आया हो, या फिर अपने बजट के अनुसार किसी भी स्मार्टफोन को कंसीडर कर सकते हैं। So at the end of this video I hope कि आपको इस वीडियो से काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा और ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव रही होगी। सो अगर आपको इस वीडियो से कुछ भी सीखने को मिला हो तो इस वीडियो को सिंपली कर दीजिएगा लाइक और चैनल कर दीजिए सब्सक्राइब। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले नए इंटरेस्टिंग वीडियो में। तो तब तक के लिए राधे राधे।